अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं रेशमा, मैं वेलकम करती हूं आपका Tammos Kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी chicken Kaleji fry. Chicken Kaleji fry आपने तो बहुत बार बनाई होगी फ्रेंड्स, इस बार मेरे तरीके से चटपटी सी chicken Kaleji tawa fry बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। इंशाल्लाह इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Tammos Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। हमने लिए 300 ग्राम कलेजी, हमने इसे दिल के साथ में लिए, अच्छे तरीके से धोकर साफ़ किए हैं। हल्दी पाउडर वन फोर टीस्पून, नमक डालेंगे वन फोर टीस्पून से थोड़ा सा कम, हाथों से अच्छे तरीके से लगा लेंगे। फ्रेंड्स, कलेजी को हमने धोते समय कलेजी धोते समय आप 10 मिनट पहले विनेगर डालकर इसे छोड़ दीजिएगा, फिर इसे अच्छे से धो लीजिए। हमने लिए हैं पैन, पैन में डाले हैं एक चम्मच तेल, टू टेबलस्पून तेल डालकर इसमें हम कलेजी ऐड कर देंगे और कलेजी डालकर हम अच्छे तरीके से इसे मिलाएंगे। फ्रेंड्स, थोड़ा सा ध्यान से मिलाइएगा, छींटे उठते हैं तेल के, इसलिए हम इस पर ढक्कन कवर कर कर इसे लो फ्लेम पे पकने के लिए तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। तीन मिनट हो गए हैं, हमने अब ढक्कन खोल लिए हैं। इसे अच्छे तरीके से हम भुनने वाले हैं फ्रेंड्स, ताकि इसकी सारी स्मेल निकल जाए। फ्रेंड्स, हमने विनेगर डालकर धोए हैं। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो फिर आप एक नींबू का रस डाल दीजिए दस मिनट पहले और फिर इसे अच्छे से तीन से चार पानी से धो दीजिएगा, इससे भी सारी स्मेल निकल जाएगी। फ्रेंड्स, कलेजी को फ्राई करते समय हमने चम्मच से कट कर लिए हैं, छोटे छोटे पीस किए। एक कलेजी के हमने चार टुकड़े कर लिए हैं। ढक्कन कवर कर कर तीन मिनट फिर हमने ढककर रख दिए थे पकने के लिए। फिर हमने ढक्कन खोले हैं, अच्छे से मिला लिए हैं। अब डाले हैं हाफ टी स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। अच्छे तरीके से अदरक और लहसुन का पेस्ट डालकर हम कलेजी को मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अच्छे तरीके से हम कलेजी मिक्स करेंगे। ढक्कन कवर कर कर रखते हैं तो फ्रेंड्स कलेजी थोड़ा सा पानी रिलीज़ करती है और उसी पानी में हमें इसे पकाना होता है। हम एक्स्ट्रा पानी नहीं डालने वाले हैं। कलेजी वैसे भी बहुत सॉफ्ट होती है चिकन की। अब इसमें हम डाल देंगे कुटी हुई धनिया डालेंगे वन टीस्पून और हाफ टी स्पून डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च। अब इसमें हम डालेंगे पुदीने के पत्ते, थोड़े से तोड़कर डाल रही हूँ फ्रेंड्स। अगर हम काट कर रखते हैं तो काले पड़ जाते हैं पुदीने के पत्ते, इसलिए मैं हाथों से तोड़कर डाल रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। दो हरी मिर्च को मैं काट कर डाली हूँ, बारीक चॉप कर कर डाली हूँ। आप चाहे तो इसे क्रश कर कर डाल सकते हैं, दरदरा कूट कर डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर चॉप कर कर डाली हूँ। अच्छे तरीके से हम हरी मिर्च डालकर भी मिक्स करेंगे। इसकी खुशबू इतनी बढ़िया आती है फ्रेंड्स और खाने में तो बहुत ही टेस्टफुल लगती है। इसमें थोड़े से हम हरी धनिया को चॉप कर कर डाल देंगे। और कलेजी को चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे चाट मसाला हाफ टी स्पून। चाट मसाला ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स, बहुत टेस्ट अच्छी लगती है। चाट मसाले से चटपटी कलेजी का फ्लेवर आ जाता है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। चाट मसाला डालकर हम सारे कलेजी में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अब इसमें डालेंगे हम Kashmiri red chilli powder one four teaspoon से भी कम डालेंगे फ्रेंड्स, अच्छे कलर के लिए डाल रही हूँ। वैसे तो हमें तीखे की ज़रूरत नहीं है और कश्मीरी रेड चिली पाउडर तीखी होती नहीं है। हमने वन फोर टीस्पून से भी थोड़ा सा डाले हैं कश्मीरी रेड चिली पाउडर। गरम मसाला हमने डाले हैं वन फोर टीस्पून से भी आधा। अच्छे तरीके से कश्मीरी रेड चिली पाउडर और गरम मसाले को हम मिक्स कर लेंगे।
इसमें हमने डाला है भुने हुए जीरे का पाउडर, ऑफ कैमरा गया है फ्रेंड्स। वन फोर टीस्पून हमने भुने हुए कुटे हुए जीरे का पाउडर डाले हैं। अच्छे तरीके से मिक्स करें हैं फ्रेंड्स। अच्छे से ढक्कन कवर कर कर फिर हम इसे तीन से चार मिनट पका लेंगे। आप देख सकते हैं कलेजी हमारी काफ़ी अच्छे तरीके से भुन चुकी है। हम एक बार फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब ढक्कन कवर नहीं करेंगे, इसी तरह से हम भूनेंगे इसे दो से तीन मिनट। शुरू से आखिर तक हमने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाया है फ्रेंड्स। हमारी Kaleji Tawa fry तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टफुल लगती है खाने में। Chicken Kaleji Tawa fry एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.